दक्षिन भारत में धनुशकोडी नाम की एक स्थान है जहां भारत की अंतिम सड़क बनी हुई है इस स्थान का संबन रामाइन काल से भी माना जाता है भारत की आखरी सड़क साउथ इंडिया में ही है यह सड़क यहां के धनुशकोडी गाउं में है धनुशकोडी तमिलाणू के दक्षिन पूर्वी शोर पर रामिशुरम दीप के किनारे भारत और श्री लंका के बीच स्थलिय सीमा है जो पचास गच के छेतर में बालू के धे पर मौजुदें को भारत का आख्री शोर खाहा जाता है स्थान पर भारत की आख्री सठक कि पनी हुई हूई यह कहा जाता है कि इस जगह को श्री लंका एक्दम साफसाफ नजर आता है इस स्थान का संबन रामाइंड काल से भी है धनुशकोडी रामशुरम से करीब 15 किलो म पर है इसी इस्थान पर हनुमान जी को राम सेतु बनाने के लिए श्री राम ने आदिश दिया था इसके बाद वानर सेना ने सेतु को निर्मान कार इस इस्थान से शुरू किया माना जाता है सीता माता को लंका से मुक्त करवाने के बाद भगवान राम ने अपने धनुश की एक सिरे से राम सेतु को तोड़ दिया था इसलिए इस स्थान को धनुश कोड़ी कहा जाता है और ये है सौधी अरब में एक विशाल पत्थर जिसे अल नासला रौक कहते हैं जो बीच में से दो टुकडों में बाटा हुआ है ये चार हजार साल पुराना है लेकिन ये पता नहीं चलाज की इसे किसने काटा ये है भारत का सबसे अनोखा गाउं यहां का मुखिया खाता है भारत में और सोता है मियामार में इस गाउं का नाम है लौंगवा जिसका आधा हिस्सा भारत में पढ़ता है और आधा मियामार में जापान में एक रेलवे स्टेशन को बंद करने का निर्णे किया गया लेकिन बाद में पता चला एक लड़की ट्रेन से अपने स्कूल जाती थी और कोई स्कूल पहुचने का उसके पास जरिया नहीं था तो फिर से ट्रेन को शुरू किया गया और जब तक उस लड़की की पढ़ाई पूरी नहीं हो जाती ट्रेन वैसे ही चलती रहेगी ये निर्णे किया गया जापान में दुबई में दुनिया का सबसे गहरा सिमिंग पूल बनकर तयार है पानी के अंदर ही रेस्टरांग और दुकाने भी हैं डीप टाइब दुनिया का सबसे गहरा सिमिंग पूल दुबई में बनाया है और जिसकी गहराई करीब 60 मीटर यानि की 200 फीट है जो ऑलम्पिक इसके 6 सिमिंग पूल के बराबर है इसमें 1 करोड 40 लाख लीटर पानी आता है इस पूल को जल मगन शेहर की तरह से बनाया गया है